Hello friends, this is S R, welcome to my YouTube channel. हमें उम्मीद है आप सभी स्वस्थ और अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे से शुरू हो चुकी होगी। हम लोग प्रीवियस ईयर पेपर्स कर रहे हैं जिससे कि हमें अपने एग्जाम को बेहतर तरह से डील करने के लिए एक रणनीति बनाने का मौका मिल जाए। उन चैप्टर्स को हम ज़्यादा पढ़ें जो अभी तक एग्जाम में अच्छे वेटेज के रहे हैं, जिसमें मैथ के भी हमने आपको क्लासेस दिए हैं, साथ के साथ रीजनिंग के भी क्लासेस हम आपको दे चुके हैं। आज का जो क्लास है वो मानसिक योग्यता वाले पोर्शन से है। ये जो पेपर हमने आज लिया है ये आपका 2019 में ही कंडक्ट हुआ था प्रीवियस ईयर पेपर, उसका ये एक सेट है जो कि प्रथम पाली का है। आप इसको देखिए, समझिए और जानिए कि किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं मानसिक योग्यता वाले सेक्शन में, ठीक है। और चलिए इसको बेहतर तरह से हम लोग देखते हैं। पहला क्वेश्चन है इसका, पहला क्वेश्चन है निम्नलिखित शब्दों में से किस शब्द के अक्षर वर्णमाला वर्णमाला क्रमानुसार नहीं है। वर्णमाला क्रमानुसार का मतलब होता है अल्फाबेट का जो ऑर्डर होता है ए से बी की ओर से लेकर जेड की ओर। तो कौन सा ऐसा है जो इस ऑर्डर को फॉलो नहीं करता है? देखिए आप पहले ही अक्षर देखिए, पहला जो वर्ड है इनका ब्लैंक जो फॉलो नहीं करता है, है ना। बी के बाद एल तो ठीक, बी के बाद एल तो ठीक है, लेकिन बीच में ए आ गया है जो कि बी से पहले होना चाहिए था, तो ये फॉलो नहीं करता है। आंसर तो हमारा ये हो जाएगा, बाकी आप तीनों को देख देख सकते हैं एक सेकंड में। ए के बाद एल ठीक है, एल के बाद ओ आता है, ओ के बाद वाई आता है, बिल्कुल सही। ई के बाद एम, एम के बाद पी, पी के बाद टी, टी वाई आता है। ये इसी सीरीज में आते हैं, यानी उसके बाद ही आते हैं, जस्ट बाद वाले नहीं है, उसके बाद वाले हैं। बी के बाद ई जी I N अपने बिल्कुल सीक्वेंस में है, आगे की ओर है, ठीक है। तो ये हमारा आंसर यहां से हो जाएगा क्रमानुसार। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही प्यारे क्वेश्चन है, आप इनको देखिए, आपको पता चलेगा कि कैसे क्वेश्चंस आपको तैयार करने हैं। निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द ये जो दिया गया है ना, Y D C I N R A T O R I अक्षरों से बनाया जा सकता है। आप इसमें आराम से क्या कर सकते हैं, कोई भी एक वर्ड उठा लीजिए और उसके लेटर्स यहां पर मैच कर लीजिए। क्या डी है, डी है तो डी है, आई है, आई है, ठीक है, आई है, और सी है, सी है, बिल्कुल है, टी है, हाँ टी है, ओ आई आई है, ओ ओ भी है, एन एन भी है, ए ए भी है, और आर आर भी ये वाला है, और वाई वाई तो पहले दी गई थी। यानी डिक्शनरी वर्ड ऐसा है जो इन लेटर्स से मिलकर बना है। ऊपर वाले जो लेटर्स दिए हैं जो कि एक अरेंजमेंट में नहीं, मतलब अरेंज करके नहीं दिए हैं, उनको अगर अरेंज किया जाए तो डिक्शनरी वर्ड बनाया जा सकता है। ऐसे करके क्वेश्चंस आपके पेपर में आते रहे, ठीक है। तो आराम से इसको कर ले जाएंगे। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थर्ड है, थर्ड क्वेश्चन देखिए, आपको बहुत अच्छे से ये पीडीएफ हमने तैयार की है, आप इसको देखिए। उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे शब्द से उसी प्रकार से संबंधित है जिस प्रकार से पहला शब्द दूसरे शब्द से संबंधित है, ठीक है। सादृश्यता वाले क्वेश्चन है, जिस प्रकार से मुर्गा मुर्गी से संबंधित है उसी प्रकार से बीजाश्व किससे संबंधित होगा। पहले आपको बता दें बीजाश्व का मतलब कोई बहुत ज्यादा एलियन वर्ड नहीं है ये, इसका मतलब घोड़े से ही संबंधित होता है, घोड़ा ही होता है एक्चुअली, ठीक है। सुसज्जित घोड़ा कह सकते हैं या वैसा, ठीक है। तो इसके लिए जो वर्ड आ जाएगा, क्योंकि मुर्गा के लिए अगर मुर्गी वर्ड यूज किया गया मेल और फीमेल, तो इसका भी फीमेल यूज किया जाएगा और क्या हो जाएगा नेक्स्ट वर्ड, हुडी हो जाएगा, ठीक है। तो आपका आंसर नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, ये इस तरह के जो शब्द होते हैं इनमें संबंध हमें देखना होता है कि जो पहले का दूसरे के साथ संबंध है वही आगे दिया ना, अनुपात और समानुपात, यही इनमें संबंध होना चाहिए। तो जो भी आप इसका चैप्टर भी कराएंगे, हालांकि हम क्लासिफिकेशन कर रहे हैं अभी चैप्टर रीजनिंग में, लेकिन इसका भी चैप्टर आगे का शायद यही वाला कराएंगे चैप्टर। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सादृश्यता बहुत ही सरल होती है, कुछ भी नहीं होता, आपकी जनरल अवेयरनेस से रिलेटेड होता है। निम्न विकल्पों में से वही करना होगा, इस जोड़े का जो संबंध है एक दूसरे से वही संबंध हमें इसमें निकालना होगा, ठीक है। तो लेखक का संबंध किससे है, पुस्तक से है। आप सभी जानते होंगे कि एक लेखक का संबंध पुस्तक से क्या होता है, पुस्तक को वो लिखता है, उसकी रचना करता है। तो क्या चित्रकार का ब्रश से संबंध है? चित्र ब्रशकार की ना रचना करता, चित्र ना ब्रश की रचना करता ना ब्रश को लिखता है, उससे कोई संबंध नहीं होता है। मूर्तिकार क्या पत्थर, पत्थर को वो यूज करता है, लेकिन क्या पत्थर को वो लिखता है, बनाता है? नहीं। मूर्तिकार के सामने अगर यहाँ मूर्ति दिया होता, मतलब मूर्ति वो बनाता है, तो ये ऑप्शन सही हो जाता, लेकिन पत्थर दिया है तो पत्थर नहीं होगा। इसकी जगह चित्रकार के आगे अगर पेंटिंग दिया होता है ना, क्या दिया होता, पेंटिंग, तो ये सही भी हो जाता, लेकिन ब्रश दिया नहीं सही होगा। कुम्हार बर्तन बनाता, ये बिल्कुल सही बात है। कुम्हार का संबंध जो बर्तन से है, यानी कुम्हार बर्तन को बनाता है, उसी तरह से लेखक पुस्तक को भी सजाता, बनाता, संवारता है, पूरा तैयार करता है। नर्तक जूते से कोई संबंध नहीं है, ठीक है। आगे देखिए, स्पीड हमेशा ऐसी रहनी चाहिए आपकी, क्योंकि समय आपके पास है नहीं। बहुत स्लो पढ़ेंगे या किसी से भी पढ़ेंगे, खुद भी पढ़ेंगे तो काम चलने वाला है नहीं। उस विकल्प का चयन कीजिए, फिर से पढ़ने की जरूरत नहीं है। जो ए बी का संबंध एन ओ ए से है वही के एल का संबंध होना चाहिए। किससे होगा चलिए देखते हैं। ए बी, ए बी की बात करें तो वन टू ए बी, और ये किसका है एन ओ, एन मतलब फोर्टीन और ओ मतलब फिफ्टीन। तो जस्ट आप इनमें अगर रिलेशन देखेंगे तो ये इससे कितना बड़ा ज्यादा है, तेरह ज्यादा है, और ये इससे कितना ज्यादा है, तेरह ज्यादा। तो हमें क्या इसके साथ ऐसा मिल रहा है, के, के कितना होता है, इलेवन होता है, के इलेवन होता है, और एल कितना होता है, बारह। तो ग्यारह, ग्यारह में कितना जोड़ेंगे, तेरह जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर हो जाएगा, और बारह में अगर तेरह जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा, ठीक है, पच्चीस। तो चौबीस पच्चीस क्या लेटर यहां पर है, चौबीस पच्चीस यानी एक्स वाई, कौन से होंगे, एक्स वाई, एक्स वाई जहां पर भी होगा वही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। हम यहां पर ऐसा कुछ कर नहीं सकते, सिर्फ यही देख सकते हैं कि ए बी का संबंध एन ओ से क्या है। वो संबंध ऐसा कुछ नहीं नजर आ रहा है, सिर्फ यही नजर आ रहा है कि एक इसका स्थान था चौदह बढ़ा दिया, तेरह बढ़ा दिया गया, इसका दो था, इसमें भी तेरह बढ़ा दिया गया, तो ये चौदह पंद्रह हो गए। तो हम भी इसमें तेरह तेरह बढ़ा देंगे, कुछ भी एलियन कॉन्सेप्ट यहाँ नहीं लगेगा कि कुछ नया बहुत ज्यादा सोचना पड़े। छठा क्वेश्चन देखिए आप क्या कह रहा है, जिस तरह से म्यूजिक संबंधित है S Z W L E से, उसी तरह से ये कैनॉय किससे संबंधित है, ठीक है। तो फिर से हम वही करेंगे, म्यूजिक का रिलेशन देखेंगे इसके साथ क्या है। तो क्या एक जगह हम लिख सकते हैं इसको, म्यूजिक, म्यूजिक, और इधर क्या है? S Z W L E. बताने को एकदम से बता दिया जाए, लेकिन जब करके आपके सामने चलेंगे तो आपको चीजें याद होंगी। कैसे याद होंगी देखिए, एम कितना होता है? एम होता है थर्टीन, थर्टीन, यू कितना होता है? यू होता है ट्वेंटी वन, एस नाइनटीन, ये आई है क्या? आई कितना होता है? नौ होता है, और सी, सी कितना होता है? थ्री होता है। अब आप देखिए S nineteen, Z twenty six, W twenty three, L बारह और ई पाँच। अब इनका देखिए कोई संबंध क्या हमें निकल के सामने आ रहा है? ऐसा तो इन्होंने किया नहीं है कि कोई यहाँ वाले लेटर वहाँ यूज किए हो, ऐसा तो कुछ है नहीं कि ई सी इधर उधर कर दिया हो। आपको पहले दिख जाएगा कहीं भी डब्ल्यू नहीं है यहाँ पर डब्ल्यू है, कहीं भी जेड नहीं है वहाँ पर जेड है। ना तो ये उल्टे हैं एक दूसरे के, और उल्टे भी होते तो भी आपको लेटर पोजीशन लिखनी पड़ती, तभी आप पता कर, कर पाते अगर आपको रटे हुए नहीं है। तो ऐसा भी नहीं है कोई पोजीशन यहाँ पर किसी की उल्टी, एम का उल्टा एस नहीं होता है, आप भी जानते होंगे, ठीक है। चलिए फिर क्या है, अब हमें यहाँ से दिख रहा होगा, जरा एक मिला के देखते हैं, तेरह का उन्नीस के साथ कितना है, कितना डिफरेंस आ रहा है यहाँ पर, तेरह उन्नीस में छह का डिफरेंस आ रहा है, इक्कीस और इक्कीस और छब्बीस में कितने का आ रहा है, पांच का आ रहा है, उन्नीस और तेईस में कितने का आ रहा है, चार का आ रहा है, नौ और बारह में कितने का आ रहा है, तीन का आ रहा है, और तीन और पांच में कितने का आ रहा है, दो का आ रहा है। तो इस तरह से हमने एक चीज देखी कि जो संख्याएं आगे लिखी गई हैं वो plus six, plus five, plus four, plus three, plus two की फॉर्म में लिखी गई। यही लॉजिक हम यहां पर लगाएंगे। देखिए कैसे, देखते हैं। सी कितना है, तीन तीन एक, एन चौदह चौदह, ओ पंद्रह और ई पांच, ठीक है। कितना हो गया, सी तीन, ए एक, एन चौदह, ओ पंद्रह और ई पांच। अब इसको आगे देखें, पांच जो आगे वाले बन जाएंगे वो क्या बन जाएंगे, दो जोड़ो, पांच दो सात का होना चाहिए, पंद्रह पंद्रह और कितने जुड़ेंगे इसमें, तीन, पंद्रह तीन अठारह होना चाहिए। इसके बाद क्या है, चौदह चौदह चार अठारह होना चाहिए, और एक और पाँच छः होना चाहिए, और तीन और छः तीन नौ होना चाहिए, ठीक है। ये लेटर होने चाहिए, नौ छः अठारह अठारह सात। तो क्या हो जाएगा, नौ पे क्या होता है आई आई, छः क्या होता है एफ एफ आई एफ, और अठारह अठारह आर आर, और सात क्या होता है जी। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, सी हमारा ऑप्शन हो जाएगा इसका सही, ठीक है। कुछ ऐसा नहीं था, इनको हमने वहां पर देखा तो कुछ घटते हुए क्रम में आगे लेटर दिए गए, वही हमने यहाँ पर लॉजिक लगा लिया, ठीक है। आगे देखिए, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या कह रहा है, निम्नलिखित संख्या, संख्या, निम्नलिखित श्रृंखला को पूरा करने के लिए लुप्त संख्याओं को ज्ञात करें। ये सीरीज दी है संख्याओं की, इसको देखते हैं कैसे दी की। नौ और सोलह में कितने जोड़े गए हैं, नौ सात और सोलह और चौबीस के लिए आठ, चौबीस और इसके लिए कितना है छः तीन नौ जोड़े गए हैं। इस यहाँ पर कितने जोड़े चाहिए दस, और यहाँ पर कितने जोड़े जाने चाहिए ग्यारह। देखो हम कैसे अंदाज लगाते हैं कि सीरीज में हमें क्या करना है, मतलब गुणा करना है, भाग करना है, घटाना है। आप देखो जब सीरीज बहुत धीरे धीरे बढ़ रही हो तो कहीं ना कहीं गुणा तो नहीं किया गया होगा, क्या किया गया होगा, जोड़ा गया होगा। तो हम डिफरेंस निकाल लेते हैं कितना कितना जोड़ा जा रहा है। अगर इससे ना बनता तब कुछ और सोचते, तब कुछ और लॉजिक लगाते, लेकिन हमें बन रहा है कि पहले सात जोड़ा, फिर आठ जोड़ा, फिर नौ जोड़ा, फिर दस जोड़ना चाहिए, और दस जोड़ने से तैंतीस के आगे क्या आएगा, फोर्टी थ्री आएगा, यानी तैतालीस आएगा, और तैतालीस में ग्यारह जोड़ने पर चौवन बन भी रहा। ठीक है, तो इस तरह से हमारा क्या हो जाएगा फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री। अच्छा इसके आगे भी लगाना है, अब इसमें क्या जोड़ा जाएगा बारह, बारह जोड़ा जाएगा तो चार दो छः हो जाएगा और पाँच एक छः, यानी अगली संख्या जो इसके बाद यहाँ पर आएगी वो क्या आएगी, सिक्सटी सिक्स आएगी। तो तैतालीस छियासठ जो भी होगा वही हमारा आंसर हो जाएगा फोर्टी थ्री सिक्सटी सिक्स। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन है श्रृंखला में लुप्त संख्याएं एक्स और वाई ज्ञात करें और वाई अपॉन, और हमें निकालना क्या है, वाई अपॉन एक्स का मान ज्ञात करें। ठीक है, तो पहले तो हमें ये दिया गया है एक्स और ये दी गई वाई, इनको निकालना है। कैसे देखते हैं, दस से दस प्राप्त हुआ है और उसके बाद बीस प्राप्त हुआ है, तो आपको देखने से लग रहा होगा कि गुणात्मक रूप में संख्याएं बढ़ रही हैं। कैसे बढ़ रही है, एकदम से बढ़ रही है। बल्कि देखिए थोड़े पद के बाद बारह सौ मिल रहा, दो सौ चालीस मिल रहा, तो कहीं ना कहीं जोड़ से तो काम बनेगा नहीं, गुणा ही किया गया होगा। और गुणे में क्या किया गया होगा, दस को दस प्राप्त करने के लिए दस में कितने का गुणा किया गया होगा, एक का गुणा किया गया होगा। दस से बीस प्राप्त करने के लिए कितने का किया गया होगा, दो का। और इसको यहाँ पर जब ऐसे बढ़ रहा है तो यहाँ पर कितने का किया गया होगा, तीन का। तीन करने से यहाँ पर क्या मिलेगा, आप देखोगे बीस तिया साठ मिलना चाहिए। साठ में कितने का करेंगे, दो सौ चालीस मिलेगा, चार का गुणा करेंगे, चार दो सौ चालीस बिल्कुल सही है, छह चौक चौबीस, दो सौ चालीस, दो सौ चालीस में पांच का गुणा करेंगे तो कितना मिलेगा, बारह सौ मिलेगा। कितना मिलेगा, बारह सौ। और बारह सौ में छह का गुणा करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, बादशाह बहत्तर सौ। कितने, बहत्तर सौ। तो बाई का मतलब होगा बहत्तर सौ और एक्स का मतलब होगा साठ। तो बाई बराबर सेवेंटी टू हंड्रेड और एक्स बराबर कितना, सिक्सटी। और कर, हमें आंसर क्या पूछा गया, बाई अपॉन एक्स, तो बाई अपॉन एक्स, इससे आप इसको काट दीजिए, आपका आ जाएगा एक सौ बीस, आंसर आ जाएगा वन ट्वेंटी। ठीक है, ये हमारा आंसर। तो सीरीज देख के ही लग जाता है कि हमें जोड़ना पड़ेगा या गुणा करना पड़ेगा, घटाना पड़ेगा कि भाग देना पड़ेगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पर देखिए, अब पहली नजर में दिख रहा होगा सात के बाद आठ के बाद नौ के बाद दस, ग्यारह, अगर आप देखेंगे ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, तो क्या होना चाहिए, अगली संख्याएं क्या होनी चाहिए? अब चौदह के बाद आनी चाहिए दस वाला जो आ रहा था ग्यारह, और फिर चौदह के बाद आना चाहिए पंद्रह, तो क्या आना चाहिए ग्यारह और पंद्रह, ग्यारह और पंद्रह जहां कहीं भी होगा वही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, आगे देखते हैं, नौ के बाद दस देखिए क्वेश्चन, दस क्वेश्चन क्या कह रहा है, यहां पर भी इसे हमें पूरा करना है, संख्याओं को ज्ञात करें, पूरा करने के लिए लुप्त संख्याओं को ज्ञात करें, ठीक है। ये सीरीज दी गई क्या है, सी, सी मतलब तीन, सी मतलब तीन, एफ मतलब छह, एल मतलब बारह, एल मतलब बारह, और नहीं ये एल तो नहीं है, एल नहीं होगा, यहाँ आई होगा, क्या होगा आई, तो आई मतलब नौ, कितना आई मतलब नौ, एल मतलब बारह, ओ मतलब पंद्रह, ठीक है। तो आप देखेंगे इनके बीच जो डिफरेंस है वो तीन का, तीन का, तीन का और तीन का। आगे सीरीज को बढ़ाना है इसी सीरीज को, तो एल ओ देखो उन्होंने ले भी लिया, एल ओ ले भी लिया, तो ओ के बाद क्या आना चाहिए, इसके बाद पंद्रह अठारह, अठारह का मतलब क्या होता है आर, आर होता है, अठारह का मतलब आर, फिर आर के बाद कितना होना चाहिए, अठारह के बाद इक्कीस होना चाहिए, तीन और जुड़ेंगे इक्कीस होना चाहिए, तो इक्कीस कौन सा होता है यू, कौन होता है यू, ठीक है इक्कीस, और इक्कीस के बाद क्या होना चाहिए चौबीस, चौबीस क्या होता है एक्स, एक्स होता है, एक्स, एक्स, और कुछ और आगे बढ़ाना नहीं, इतना ही बढ़ाना है ना, तो हो जाएगा L O R U X, L O R U X, यही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं, तीन तीन का डिफरेंस था यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन कह रहा है ए ए बी एफ, देखो फिर से चीजें बढ़ तो रही हैं, ए ए बी बढ़ तो रहा है, एफ बढ़ तो रहा है, लेकिन शुरू में धीमे बढ़ रहा है, बाद में तेज बढ़ रहा है, तो कहीं ना कहीं जोड़ा तो नहीं जा रहा होगा, और जोड़ने से देख भी लें तो क्या बन रहा है, पहले ए में ए जोड़ा, ए ए बी एफ, एक एक में कुछ भी नहीं जोड़ा गया, मतलब क्या जीरो तो जोड़ा नहीं जाएगा, जो एक रहेगा, फिर इसमें दो, मतलब फिर से इसमें एक ही जोड़ा गया, फिर बी में कितना जोड़ा जाएगा, तो यहाँ से दो में एफ के लिए छः चाहिए तो चार, कुछ भी जोड़ने वाला यहाँ पर हमें बन नहीं रहा। तो सबसे जो दिख रहा है डबल बार आ रहा है, तो कहीं ना कहीं गुणा कितना, ए, एक स्थान होता है गुणे एक, तो ये आया दो, इसमें गुणे दो, ये आया बी, ए के स्थान में दो का गुणा करेंगे तो बी आया, इसमें किया तीन तो दो, इसका होता कितना है, दो होता है मान, इसका एक होता है, इसका एक होता है, तो एक का गुणा दो का गुणा तीन का गुणा, तीन दूनी छः, एफ छः होता है, इसमें कितने का गुणा किया जाएगा, चार का, और ये इसकी वैल्यू कितनी होती है, छः, तो छः चौक चौबीस, तो अगला जो आएगा वो क्या आएगा, ट्वेंटी फोर। ट्वेंटी फोर किसका होता है, एक्स का मान। ट्वेंटी फोर किसका होता है, एक्स का मान। फिर से देख लीजिए, ए में इसकी जो स्थान होता है वो एक होता है, पहला स्थान होता है, तो पहले स्थान पे एक का गुणा करेंगे तो ए ही मिलेगा, इसलिए ए रख दिया गया। इसका स्थान एक है, लेकिन ये सीरीज बढ़ रही है, ये स्थान है लेकिन ये सीरीज बढ़ रही है, पहले एक का गुणा, फिर दो का गुणा, फिर तीन का गुणा, फिर चार का गुणा। तो एक का गुणा ए, इसमें दो का गुणा बी मिलेगा, इसमें अब देखिए इसका दो है, ये तीन है, तीन दूनी छः, इसके स्थान में तीन का गुणा करेंगे, तीन दूनी छः, एफ मिल गया। इसका स्थान छः गुणा चार का करेंगे इस सीरीज के हिसाब से, छः चौक चौबीस, चौबीस का मान कितना होता है, एक्स होता है, तो हमारा आंसर आ जाएगा एक्स। तो जो विलुप्त संख्या होगी वो क्या होगी, एक्स। आगे देखिए, नेक्स्ट देखिए, क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, क्वेश्चन नंबर बारह कह रहा है ए जेड। हाँ, यहाँ देखने से लग रहा है कि एक दूसरे की विपरीत संख्याएं लिखी है, ए की जेड होती है, बी की बाई होती है, और अच्छे खासे चल भी रहे हैं। यहाँ पर एक लिखना और इसके बाद डब्ल्यू डी लिख रहे हैं, तो बिल्कुल सीरीज में भी चल रहे हैं। तो देखो यहाँ पर जब ए हो गया बी, एक चीज और यहाँ है, पहले ए शुरुआत वाला पहले, पहले वाले में शुरुआत वाला पहले, दूसरे वाले में बाद वाला पहले, तीसरे वाले में भी शुरुआत वाला पहले, मतलब सी होगा, और इसके बाद बाद वाला तो कौन होगा, एक्स, सी एक्स, अभी बताएंगे कैसे। फिर डब्ल्यू, फिर बाद वाला पहले, डी शुरुआत वाला बाद में, अब शुरुआत वाला पहले, शुरुआत वाला क्या होगा, सी, हम्म, नहीं डी ई, क्या होगा, ई, ये होगा ई। अब कहां वी, इसके बाद क्या आएगा, वी। देखो कैसे, अब देखो A A B C D E, A B C D E, वो भी कैसे, शुरू में बाद में, शुरू में बाद में, शुरू में। अब ये देखो यहां देखिए वी भाई U V V W V W X Y Z, बाद में शुरुआत में, बाद में शुरुआत में, बाद में, है ना। तो एक सिस्टम से लिखी है और यही हमारा हो जाएगा, तो सी एक्स ई वी हो जाएगा, C X C X E V, option number B हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, थर्टीन नंबर देखिए, यदि ए इंटू बी का अर्थ है ए बी के दक्षिण में है, देखो ए इंटू बी, देखिए ए इंटू बी का अर्थ है कि ए बी के दक्षिण में है, तो ए अगर हम यहां बना दें और ये बी के दक्षिण में है तो बी कहां हो जाएगा, ऊपर, ए बी के दक्षिण में, सही है ना। ए जो है वो बी के दक्षिण में हो गया, ऊपर उत्तर होता है, ऊपर उत्तर होता है, नीचे दक्षिण होता है, इधर पूर्व होता है, इधर पश्चिम होता है, ठीक है। चलिए जो हम लोग एज्यूम करते हैं उसको, तो क्या हो जाएगा, ए इंटू बी का अर्थ है ए बी के दक्षिण में है, ए प्लस बी का अर्थ है ए, ए प्लस बी का अर्थ है, ये जो प्लस है, ए प्लस बी का अर्थ है, नहीं हमें आगे क्वेश्चन दिया गया है तो हमें अभी इसको लिखने की जरूरत नहीं है, ये छोड़ दीजिए, आगे बढ़ते हैं, हम सीधा एक क्वेश्चन देखते हैं, वो बाद में देख लेंगे। तो P percentage Q plus R minus S, हाँ जो दिया है वो ये है, क्या है, P, यहां लिख लेते हैं, P प्रतिशत Q plus R minus S में Q के संबंध में S किस दिशा में होगा। तो हम इसको लिखते हैं यहां पर, कैसे लिखेंगे वो देखिए आप, कैसे लिखेंगे, देखो क्या कह रहा था वो, P रेश, पहले ये देखिए P प्रतिशत Q कहां पर है, ये लिखा है P यानी A प्रतिशत B का अर्थ है A B के पूर्व में है, तो P Q के पूर्व में है, P जो है वो Q के पूर्व में है। देखो A प्रतिशत B का अर्थ है कि A B के पूर्व में है, तो P P प्रतिशत Q का अर्थ होगा P Q के पूर्व में है, P Q के पूर्व में है, ठीक है। आगे बढ़ते, अब Q plus R, A plus वाला कहां था, ये A plus B, तो Q plus R में क्या होता है, A B के उत्तर में है, तो Q R के उत्तर में है, Q R के उत्तर में है, तो R नीचे हो जाएगा और Q R के उत्तर में हो जाएगा, Q उत्तर में हो गया, R के ऊपर होता है उत्तर, ठीक है। अब R minus S, minus वाला कहां गया, ये माइनस में क्या कहा गया था, A minus B का अर्थ है A B के पश्चिम में है, A B के पश्चिम में है मतलब पहला वाला दूसरे वाले के पश्चिम में है, तो R S के पश्चिम में है, R S के पश्चिम में है, R पश्चिम में करना है, पूर्व पश्चिम, तो R बनेगा, सॉरी S बनेगा यहाँ पर, ठीक है। आर एस के, आर एस के पश्चिम में, आर एस के पश्चिम में, पश्चिम इधर होता है, ठीक है, तो ये आर पश्चिम हो गया। अब हमें ये चारों की पोजीशन मिल गई है। अब क्या पूछा जा रहा है, एस में, हाँ ये जो दिया है, में क्यू के संबंध में एस किस दिशा में है, क्यू के संबंध में एस किस दिशा में है, तो आपको दिखा, ये दिख, क्यू के संबंध में एस किस दिशा में है, पूर्व, पूर्व और दक्षिण, क्या होगा, पूर्व और दक्षिण, नीचे दक्षिण होता है, इधर पूर्व, और ये बीच का कोने में है तो दक्षिण पूर्व हो जाएगा, दक्षिण पूर्व, दक्षिण और पूर्व, आंसर हमारा हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थर्टीन क्वेश्चन।
क्या कह रहा है थर्टीन क्वेश्चन, एक सुबह एक्स ने सूरज की ओर चलना प्रारंभ किया। ये एक्स है कोई और ये सूरज की ओर चलना इसने प्रारंभ किया, पूर्व इधर होता है, प्रारंभ किया, फिर दाईं तरफ मुड़ा, फिर यहाँ से दाईं तरफ मुड़ा, फिर लगातार दो बार दाएँ बाएँ मुड़ा, पहले दाईं तरफ मुड़ा, फिर लगातार दो बार बाएँ मुड़ा। अब दो बार बाएँ मुड़ा होगा लगातार, तो ये एक बार इस तरफ मुड़ गया बाएँ और फिर एक बार इस तरफ मुड़ गया बाएँ, ठीक है, दो बार लगातार बाएँ मुड़ा तो इस तरफ मुड़ेगा। अब वह किस दिशा में चल रहा है? अब वह उत्तर दिशा में चल रहा है। किधर चल रहा है? उत्तर दिशा में चल रहा है। चलिए आगे देखते हैं, तेरह हो गया। चौदह नंबर देखिए क्या है। एक बच्चा अपने पिता की तलाश करने के लिए पश्चिम में नब्बे फीट गया। पश्चिम में, पश्चिम किधर होता है फिर से बता दें, ये पूर्व है, ईस्ट है, ये नॉर्थ है, उत्तर, ये दक्षिण और ये पश्चिम। अब देखते हैं क्या कह रहा है। एक बच्चा अपने पिता की तलाश करने के लिए पश्चिम में नब्बे फीट गया। पश्चिम में, तो पश्चिम इधर जाएगा, नब्बे फीट गया तो नब्बे फीट कुछ इस तरह से हम लोग मान लेते हैं, नब्बे फीट गया, नब्बे फीट गया। फिर वह दाएँ मुड़ा और बीस फीट गया, नब्बे फीट और थोड़ा बढ़ा देते हैं। फिर वह दाएँ मुड़ा, दाएँ मतलब ऊपर मुड़ेगा, और कितने फीट गया, बीस फीट, बीस फीट गया, तो बीस फीट चला गया ऊपर, ठीक है। इसके बाद वह दाएँ मुड़ा और तीस फीट गया, और यहाँ के बाद दाएँ मुड़ा और कितना गया है वो तीस फीट गया, ठीक है, दाएँ मुड़ गया, तीस फीट चला गया। तीस फीट जाने के बाद वह अपने चाचा के घर पहुँचा। यहाँ पर कहीं चाचा का घर होगा, चाचा के घर पहुँचा। उसके पिता वहाँ नहीं थे। वहाँ से वह दक्षिण में सौ फीट, वहाँ से वह दक्षिण में सौ फीट गया। दक्षिण कहाँ होगा? नीचे। और कितना गया? सौ फीट। सौ फीट का मतलब यहाँ पर गया, और सौ फीट बीस तो ये हो गया और अस्सी ये हो गया, ये वाला इतना कितना हो गया? अस्सी, ठीक है। सौ फीट दक्षिण में सौ फीट गया और अपने पिता से मिला। शुरुआती बिंदु से वह अपने पिता से कितनी दूर, कितनी दूर मिला शुरुआती बिंदु से। देखो ये यहाँ से चला था, ये उल्टा सीधा जाता रहा, उसको छोड़ दीजिए, लेकिन अब वो लौट के इधर से गया है, तो ये बीस तो ये सौ फीट गया तो बीस तो ऊपर चला गया, ये आप देखिए ये अस्सी बचा है, ये कोई चीज ये कितनी बची है इसको देखिए, टोटल ये यहाँ तक नब्बे थी, तीस ऊपर ये चल चुका था तो तीस ये निकल जाएगी, तो कितनी बचेगी ये, इतनी जो बचेगी ये साठ बचेगी, ये इतनी सौ चला है तो बीस निकल जाएगी तो ये कितनी बचेगी अस्सी। जब ये साठ है, ये अस्सी और ये नब्बे अंश का कोण है तो कर्ण कितना हो जाएगा, पाइथागोरस प्रमेय से कर्ण आपका आ जाएगा सौ। तो ये जो दूरी होगी वो कितनी होगी, सौ फीट होगी। कहाँ से, प्रारंभिक बिंदु जहाँ से वो चला था, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पंद्रह नंबर देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन। यक्स बिंदु ए से बी तक, मतलब ये जो डायरेक्शन वाले अच्छे खासे सवाल पूछे जा रहे हैं इसके मतलब। एक्स बिंदु ए से बी तक चला गया, ए से बी तक, ये ए है ये बी है, और एक्स यहाँ से ए से बी तक चला गया।
चला, फिर वह दाएं मुड़ा, बी तक चला और यहाँ से किधर मुड़ा, दाएं मुड़ा और आगे सत्रह फीट चला, और आगे कितना चला है, सत्रह फीट आगे चला, सत्रह फीट चला। वह फिर से दाएं मुड़ा और एक दूरी तक चला, फिर से दाएं मुड़ा और एक दूरी तक चला, ठीक, जो कि ए से बी के बराबर है, जो कि ए से बी के बराबर है, तो ये कुछ यहाँ तक चला होगा, इसके सामने तक चला होगा, ठीक है, ए से बी के बराबर है। वह फिर से दाएं मुड़ा और आगे नौ फीट चला, यहाँ से फिर दाएं मुड़ गया और कितने चला, नौ फीट चला, नौ फीट चला। अब वो शुरुआती बिंदु से कितनी दूरी पर है, तो देखिए सत्रह चला था ऐसा, क्योंकि एक बार ऐसा गया, फिर सत्रह नीचे गया, फिर दाएं मुड़ा और ये टोटल उतना ही चला जितना ए से बी के बीच की दूरी है, तो यही सामने आ गया होगा। फिर नौ फीट दाएं मुड़ा तो नौ फीट दाएं चलेगा, तो ये जो दूरी है ये बची वाली कितनी होगी, सत्रह से नौ गए नौ और बचेगा कितना, आठ, तो ये दूरी हो जाएगी आठ फीट। कितनी हो जाएगी, आठ फीट हो जाएगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए सिक्सटीन नंबर देखिए क्वेश्चन। प्रश्न में एक कथन, अच्छा ये क्वेश्चन देखिए, प्रश्न में एक कथन और उसके बाद दो निष्कर्ष एक और दो दिए गए हैं। आपको इस कथन को सत्य मानना है, भले ही ये आमतौर पर ज्ञात तथ्यों से अलग प्रतीत होता हो। आपको यह तय करना होगा कि दिए गए निष्कर्षों में कौन सा निष्कर्ष यदि कोई है दिए गए कथन का अनुसरण करता है। देखिए ये कथन निष्कर्ष वाले क्वेश्चन होते हैं, आपको यहाँ पर लॉजिकल रीजनिंग लगानी पड़ती है कि क्या ये सही हो सकता है, कौन सा निष्कर्ष सही हो सकता है, या दोनों नहीं हो सकते हैं या दोनों सही हो सकते हैं, ठीक है। पहले समझते हैं बात को। गेहूं के उत्पादन की तुलना में उसकी घरेलू मांग तेजी से बढ़ रही है। जो गेहूं का उत्पादन हो रहा है, आप भूल जाइए क्या पता है आपको, बस आप इस पर ध्यान रखिए। गेहूं के उत्पादन की तुलना में जो गेहूं का उत्पादन हो रहा है उसकी तुलना में जो घरेलू मांग है वो तेजी से कैसी हो रही है, बढ़ रही है। मतलब उत्पादन कम हो रहा है, उसके सापेक्ष मांग बढ़ रही है। आगे क्या है, निष्कर्ष इससे क्या निकला जा निकाला जा सकता है, घरेलू मांग कम की जानी चाहिए। आप मांग को कैसे कम कर सकते हैं, मांग तो किसी की जरूरत होती है, आप जरूरत को कम नहीं कर सकते हैं, उत्पादन बढ़ा सकते हैं। तो घरेलू मांग कम करना ये किसी भी तरह से जायज निष्कर्ष नहीं है। निष्कर्ष दो कह रहा है हमें गेहूं का निर्यात करना चाहिए। जब उत्पादन ही कम हो रहा है तो आप निर्यात कैसे कर पाओगे, यानी निर्यात निर्यात आप नहीं कर पाओगे, बल्कि यहाँ होना चाहिए आपको गेहूं का आयात करना चाहिए। तो निर्यात ना करके आयात होना चाहिए था, यानी ये भी गलत है। अतः ना तो एक ना तो दो ही अनुसरण करते हैं, इन दोनों में कोई भी निष्कर्ष इस वाले कथन का अनुसरण नहीं करता है। कितना आसान होता है निष्कर्ष और अनुसरण वाला, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं सेवनटीन नंबर देखिए क्या कह रहा है ये, वही चीज ऊपर लिखिए कि कथन दिया गया आपको सत्य मान के चलना है, बाकी जो निष्कर्ष हैं क्या इस जो कथन को ये जो तर्क दिए गए सेटिस्फाई करते हैं। चलिए देखते हैं क्या कथन है। कथन हमारा है, क्या सरकारी स्कूलों में दिए जाने वाले मध्यान्ह भोजन जो एमडीएम होता है बंद कर दिया जाना चाहिए। मध्यान्ह भोजन के बारे में आपको जानकारी होगी कि सभी सरकारी और एडेड स्कूलों में सरकार द्वारा वित्त मुहैया करा के रसोई का रसोई स्थापित की जाती है, स्थापित है की क्या जाती है, और बच्चों को गर्मा गर्म ताज़ा और एकदम बहुत ही पोषण से युक्त भोजन दिया जाता है मेन्यू के हिसाब से, ठीक है। तो ये होता है एमडीएम जो व्यवस्था है। चलिए क्या है तर्क, क्या है, अब वो कह रहे हैं इसको क्या कर दिया जाना चाहिए, बंद कर दिया जाना चाहिए। तर्क क्या दे रहे हैं इसके पीछे, नहीं ये बच, वंचित बच्चों को कम से कम एक समय का भोजन प्रदान करता है। ये बात बिल्कुल सही है। इसके जो मेन पर्पज है एमडीएम का, वो दो मेन पर्पज होते हैं। पहला, जो बच्चे पिछड़े हुए हैं, भौतिक संसाधनों से गरीब हैं, दबे कुचले वर्ग से आते हैं, उनको कम से कम एक वक्त का अच्छा खाना मिल जाता है, न्यूट्रिशनल फूड मिल जाता है, तो उनकी जो कैलोरी होती है, कैलोरी डिमांड, उसको कहीं ना कहीं वो पूरा कर देता है। तो एक तो मेन पर्पज इसका ये, दूसरा पर्पज ये होता है कि बच्चों को विद्यालय से जोड़ना भी इसका दूसरा पर्पज होता है, जो पॉजिटिव होता है, निगेटिव नहीं होता है। अगर कोई अच्छा प्रोत्साहन देके आप बच्चों को जोड़ रहे हो तो वो गलत नहीं हो सकता है। अल्टीमेटली बच्चे आएंगे तो वो पढ़ेंगे ही आकर, साथ साथ उनका कुछ भला भी हुआ जा रहा है, ठीक है। तो ये नहीं, ये वंचित बच्चों को कम से कम एक समय का भोजन प्रदान करता है, ये बात बिल्कुल सही है, बंद नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि ये भोजन वंचित बच्चों को देता है। अगला है, हाँ ये स्कूल में जाने के लिए गलत प्रोत्साहन प्रदान करता है। नहीं, गलत प्रोत्साहन प्रदान नहीं करता। गलत प्रोत्साहन तो ये होता कि जब आप बच्चों को कुछ ऊट पटांग खेलने के लिए व्यवस्था स्कूल में करते ताकि बच्चे स्कूल में आएँ और वो उनको एक वहाँ पर उस, उनकी जो व्यवहार जो व्यवहार में जो सुधार है वो गलत तरह से होता है, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं, वो तो अच्छी चीज़ है, आप उसको गलत नहीं कर सकते। तो ठीक है, यहाँ पर क्या है, केवल तर्क एक मजबूत है, तो ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा, ठीक है, दूसरा गलत हो जाएगा। और शायद ये आज का अंतिम क्वेश्चन था, ठीक है। तो इस तरह से हमने जो मानसिक क्षमता से संबंधित क्वेश्चंस होते हैं उनको किया, ये आपके प्रीवियस सेट से थे, आपने इनको समझा होगा, इसी के अकॉर्डिंग आप अपनी तैयारी को कीजिए। जैसे क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाते रहे, इन्हीं के थोड़ा सा लेवल अप करके ही आप तैयारी करके चलिए, ताकि अगर एग्जाम किसी भी तरह से टफ भी आ जाए तो भी आपको दिक्कत ना हो पेट जैसी, ठीक है। तो चलिए, देखने के लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद, thank you.